हमारा जो आज का टॉपिक है भोल्टेज रेगुलेशन ठीक है भोल्टता नियमन ठीक है कि भोल्टेज रेगुलेशन का मतलब क्या होता है कि जो नो लोड भोल्टेज है और फूल लोड भोल्टेज है ठीक है दोनों का जो हम रेशिवू निकालते हैं अनुपात निकालते है प्रतिशत में ठीके तो वो क्या कर लाता है voltage regulation भोल्ट था नियम है ठीके क्या होता है कि जैसे जैसे आपका load बढ़ेगा न लोड बढ़ेगा तो आपका जो voltage का माहन होता है वो क्या होता है क्या होता है यानि कि लोड बढ़ेगा तो voltage के अमान क्या होता है कम होते चला जाता है तो no load voltage और full load voltage का जो प्रतिसत में हम अनुपाथ निकालते हैं वो voltage regulation कह लाता है तो कह रहा है कि किसी alternator के लिए उसकी घूरनन गती तथा बीधुत धारा के परिमान को नीयत रखते होगे उसकी अवस्था से सुन लोड तक होने वाला परिवर्तन क्या कहलाता है वोल्टता नियमन कहलाता है क्या कहलाता है वोल्टता नियमन वोल्टेज रेगुलेशन कालाता है ठीक है वोल्टेज रेगुलेशन को हम लोग क्या करते हैं कि भी आर से सुचित करते हैं ठीक है और भी आर जो होता है यह क्या होता है कि इसका मान जो होगा आपका प्रतीशत में होता है क्या होता है प्रतीशत में ठीक है तो इसका सुत्र जो होता है आपका VNL NL कहने का मतलब हो जाता है No Load Voltage No Load Voltage को हम E0 या V0 से भी सुचित करते हैं No Load Voltage NL भी लिखा हुआ आपको कोशन में मिलेगा E0 है उसका भी मतलब हो गया कि No Load Voltage है V0 है तो भी आपका मतलब कि No Load Voltage हो गया ठीके तो हमारा जो फर्मूला हो जाता है इसका Voltage Regulation का वो हो जाता है V0 माइनस VFL और बाटा में हो जाता है VFL ठीके और गुने 100 हो जाता है क्या हो जाता है गुना 100 हो जाता है ठीके तो क्या हो गया कि V0 V0 का मतलब क्या हो गया कि No Load Voltage ठीके V0 लिखाओगा कहीं E0 लिखा जाता है कमी आपका VNL भी लिखा रहेगा ठीके सबका मतलब एक ही होता है आपका no load voltage ठीके जैसे कि आपका ये no load voltage जो लिखा V0 हम लिखे है ना तो यहाँ पर जैसे आपका रहेगा जैसे आपका दे दिया जाएगा कि V0 माइनस V और बाटा में V और गुने 100 ठीके तो ये भी आपका voltage regulation का ही सुत्र है ठीके V0 मतलब हो गया no load voltage, V मतलब हो गया full load voltage और V मतलब हो गया full load voltage ठीके तो आप क्या करिएगा ये formula आपको क्या करना है याद कर लेना है ठीके no load voltage ये आपका V, R प्रतिशत में रहता है ठीके 1%, 2%, 3%, V, R का मान जीतना मतलब कॉम रहता है उतना ही आपका सही रहता है ठीके कि voltage regulation क्या होगा जीतना कॉम रहेगा मतलब सही रहा है अल्टरनेटर का दक्षता जो होता है वो बढ़ता है ठीके तो हम क्या लिखते हैं भी एन एल माइनस भी एफ एल ठीके उसके बाद नीचे हो जाता है आपका भी एफ एल ठीके गुने 100 हो जाएगा ठीके यह आप समझ गए फर्मूला ठीके यह लिख लिजिए ठीके यह आप लिख लिजिएगा फर्मूला फिर कहीं कहीं आपको यह फर्मूला आपको मिल जाएगा ठीके इसके जगा पर आपको क्या रहेगा B0-B, minus है यह, बटा में B और गुने 100, इसका भी मतलब वही होता है, B0 मतलब no load voltage, B मतलब full load voltage, और B मतलब full load voltage, ठीके, यह question आप देख लिजिएगा, यह formula आप याद रखिएगा, ठीके, उसके बाद हम क्या करते हैं, एक question को बनाते हैं, ठीके, question हमारा है, question करा है, कि यदि किसी alternator का load V सयोजित, V सयोजित का मतलब होता है कि load हाटाया जाए, V सयोजित कर दिया जाए, तो उसकी भोल्टता 480 भोल्ट से बढ़ कर 607 भोल्ट हो जाती है, उसका प्रतिशत भोल्टता नियमन ग्याद कीजिए, ठीके, तो हमारा जो formula होता है, क्या होता है कि V, R प्रतिशत, देखिए, हमेशा क्या होगा, V, R का मान प्रतिशत में आएगा, ठीके, ये आपका हो गया, V0, V0 का मान कितना दिया हुआ है, 660 भोल्ट, देखिए, जो अधिकतम मान होता है, जैसे 660 बढ़ है कि 480, तो 660 बढ़ है, ठीके, तो 660 भोल्ट ह भोल्टेज हो गया, कितना हो गया, 480 भोल्ट, ठीके, अब हम क्या करेंगे, यहां पर मान भरेंगे, ठीके, हमारा जो फर्मूला क्या होता है, कि B0-B, और बटा में B, और गुने 100 होता है, ठीके, अब इसमें हम क्या करेंगे, अपना मान भर देंगे, ठीके, तो B0 का मान कित न दिया हुआ है 660-480 और बटा में कितना हो जाएगा 480 फुल्लोट भोलते ठीके और यहाँ पर हो जाएगा गुना 100 हो जाएगा ठीके गुना 100 ठीके अब देखिए 660 में से हम क्या करेंगे 480 घटा देंगे ठीके 0 10 और 616 में से 8 गया 8 5 में से 4 गया 180 आगया ठीके 180 बटा 480 गुने 100 आगया ठीके समझ रहे होंगे ठीके 180 बटा 480 गुने 100 10 से 10 कर जाएगा ठीके 6 से अगर हम कारते हैं 6 से यह कितने बार में करेंगा 3 और 0 चातर यह ठारो और एक 0 ठीके 30 बार में और फिर यह 48 48 जो है चाओ आठे 48 यानिकी आठ बार में कर जाएगा ठीके फिर अभी 2 से कटेगा यह कितना हो जाएगा 15 और यह आपका हो जाएगा 4 फिर यह 2 से कटेगा तो 5 और यह कितना हो गया 2 ठीके कितना हो गया 15 पचे 75 और बटा में 2 ठीके तो 75 बटा 2 का कितना आधा हो जाता है 37.5 कितना हो गया प्रतीशत आपका एंसर हो गया ठीके समझ गया होंगी तो यह आपने से कोश्चन बनाईएगा ठीके और भी ऐसा ऐसा कोश्चन देखिएगा अगर आपको मिलता है तो ठीके कोश्चन बनाईएगा अगर किसी वो है losses यानि कि छतिया ठीक है अल्टरनेटर में क्या होता है कि तीन प्रकार का आपका losses होता है ठीक है अभी तक हम लोग जो transformer परहे थे उसमें किवल यही परहे थे कि कोड में क्या होता है iron loss होता है उत्पन होता है ठीक है और winding में कौन सा उत्पन होता है मगर क्या है कि transformer में आपका क्या होता है कि कोई भी moving part नहीं होता है कोई भी क्या रहता है आपका moving part नहीं होता है moving मतलब घूमने वाला हो जाता है तो आपका जो transformer है उसमें moving part नहीं होता है तो उसमें mechanical loss जो होता है मेकेनिकल यानि कि यांतरिक जो लोस होता है यांतरिक जो छती होती है वो आपका ट्रांसफर्मर में उत्पन नहीं होता है मगर यहाँ जो आपका क्या है अल्टरनेटर है अल्टरनेटर में क्या होगा आपका घूमने वाला पात होता है तो Alternator में आपका तीन परकार का लौस होता है, तीन परकार का क्या होता है? छती होता है, कितने परकार का होता है, तीन परकार का, ठीके, सबसे पहला है iron loss, iron loss कहां उत्पन होता है, फिल्ड, यह कोड में उत्पन होता है, ठीके, वो या तो field का कोड हो, फिल्ड के कोड में भी iron loss उत्पन होगा, और जो armature winding किया गया है, ठीके, armature winding जो है, उसके भी कोड, जो armature winding करते हैं, वो भी क्या armature कोड रहता है, ठीके, तो उसमें भी iron loss उत्पन होता है, ठीके, फिर copper loss आता है, तो copper loss भी दो परकार का हो जाएगा, एक field winding में जो उत्पन हो फिल्ड में फिल्ड का अलग आपकाuir फिल्ड कोड में और लमेचयर कोड में फिल्ड में फिल्ड में अब लाइन पलाइदेम ने मांगोए जब आते हैं यह इसमें भी अलग-अलग प्रकार का हो जाता है ठीक है मेकेनिकल लॉस में क्या हो जाता है तो यह कौर और जो आर्मेचर हो गया और यह आपका वाइंडिंग का कौर हो गया यह दोनों के पीच में खाली अस्थान जो रहता है वहां खाली अस्थान तो नहीं है वहां पर वायू है हवा है ठीक है कि जहां भी आपका खाली जगह है वहां पर तो हवा रहेगा ठीक है तो यह जो आर्मेचर आपका घूमता है हवा में तो हवा जो है उस आर्मेचर के मतलब की प्रवा हमें यानि कि घूमने में घूर्णन में के करता है रुकावट उत्पन करता है चाहे जितना उत्पन करें मगर करता है ठीक है तो जो एयर एयर फ्रिक्शन लास हो जाता है और जो बेरिंग जो होता है जो बैरिंग हम लोग कहते हैं ठीक है कि क्या होता है कि जो आर्मेचर है व गुरी घुमने के लिए ठीके तो यह जो बेरिंग है यहां पर कौम सा लॉस उत्पन होता है फ्रिक्षन कहने का मतला हो जाता है घर्षन लॉस ठीके तो यह जो एर लॉस हो जाता है यानि कि एर फ्रिक्षन लॉस हो जाता है या जो बेरिंग द्वारा फ्रिक्षन यानि कि घ तो आपका mechanical loss में आ जाता है ठीक है mechanical loss में आ जाता है ठीक है समझ गया होंगे कि आपका जो alternator है उसमें कितने परकार का loss हो जाता है alternator में alternator में आपका ये iron loss हो जाएगा उसके बाद आपका copper loss हो जाएगा ठीक है उसके बाद फिर आपका कौन सा loss हो जाता है mechanical loss यानि कि यांत्रिक छती ठीक है तो क्या हो जाता है कि सबसे पहला जो हमारा है वो है iron loss ठीक है iron loss जिसे हम क्या कहते हैं लोह छती कहते हैं ठीक है तो iron loss कहां कहां उत्पन होगा तो आपका उत्पन होगा फिल्ड वाइंडिंग के कोड में ये फिल्ड वाइंडिंग के जो कोड रहेगा और जो आर्मेचर का कोड रहेगा अर्मेचर कोण में ठीके? दो जगा उत्पन हो जाता है iron loss ठीके? iron loss होता क्या है तो iron loss ऐसे कोई loss है नहीं ठीके? iron loss जो होता है वो आपका hysteresis loss और AD current loss को जोर के iron loss कहा जाता है ठीके? कि iron loss जो होता है आपका actual में है क्या? ये hysteresis hysteresis loss और पलास AD current loss AD current क्या है hysteresis loss और AD current loss का यह जोड होता है ठीक है iron loss में आपका क्या क्या रहता है एक hysteresis loss और AD current loss ठीक है तो hysteresis loss और iron loss का जो जोर होता है योग होता है ठीक है वो क्या कहलाता है iron loss उत्पन होता है यह कहलाता है ठीक है iron loss के बारे में हम लोग यह परह हुए हैं कि iron loss जो होता है वो समझे कि fixed loss है ठीक है मतलब कि औपरिवर्तित loss है ठीक है यह लोड रहे या ना रहे आप परिवर्तित छती है ठीक है क्या है आप परिवर्तित छती है ठीक है कि iron loss का मान no load या full load ठीक है ये क्या बोलते हैं कि no load रहे या full load रहे ठीक है दोनों ही अवस्था में iron loss का मान क्या होता है एक समान रहता है ठीक है iron loss का मान no load या full load दोनों ही अवस्था में क्या रहता है एक समान रहता है कि load बरहे चाहे घटे इसका मान हमेशा उतना ही रहेगा ठीके तो ये सब हम लोग पर चुके है और परिवर्तित loss है या fix loss कह सकते हैं इसको ठीके कि ये आपका क्या है fix loss है ठीके और परिवर्तित छती है यानि कि fix loss है ये न बढ़ेगा न घटेगा जितना है शुरुवात में जितना था उतना ही last में भी रहेगा यानि कि load चाहे जीरो रहे चाहे फूल लोड रहे दोनों ही आवस्था में क्या होगा आपका उतना ही रहता है ठीके ठीके तो आ परिवर्तित लोस रहता है आईरन लोस आईरन लोस समाझ गया होंगे ठीके अब देखी जो आपका आईरन लोस है ठीके आईरन लोस है इसको हम लोग ट्रांसफर्मर में आईरन लॉस का मान कैसे निकालते थे short circuit यह short circuit बोल रहा है open circuit test द्वारा ठीक है open circuit test द्वारा हम लोग क्या करते हैं यह iron लॉस का मान निकालते हैं और short circuit short circuit का मतलब होज़ता फूल लोड ठीक है तो उस समय आपका क्या हो जाता है copper loss का मान निकाला जाता है ठीक है क्या कियाता है copper loss का मान निकाला जाता है ठीक है तो याद रखिएगा कि 0 अगर पूछा जाए कभी भी कि alternator पर लोड का मान 0 है उस समय उत्पन छती को यानि कि loss को हम क्या कहेंगे iron loss होता है ठीक है कि लोड उस पर जुटे मतलब कि लोड रहे या ना रहे कौन सा loss रहेगा iron loss हमेशा रहता है ठीक है उसके बाद जो इसमें आपका hysteresis loss था ठीक है यह hysteresis hysteresis loss जो होता है उसको डाबलू एच से सुचित किया जाता है ठीक है hysteresis loss का जो मान होता है वाट में रहेगा ठीके उसके बाद हमारा इसमें था AD current loss ठीके AD current loss ठीके AD current loss जो है ठीके उसका विमान आपका याँ W E से हम लोग स्विचीत करते हैं ठीके याद रखियेगा WH मतलब stasis loss और W E की मतलब AD current loss ठीक है AD current जो होता है यह आपका क्या होता है कि कोड में उत्पन होता है AD current loss और हिस्टेसिस loss और इन दोनों का जो योगफल होता है जोर होता है iron loss का अलाता है ठीक है और AD current की खोज जो है किस ने किया था फूंको ने किया था ठीक है इतना समझ गए होंगे इसके आगे हम लोग देखते हैं अब copper loss ठीक है copper loss गौपर लॉस ठीक है जिसे हम क्या कहते हैं ताम्र छती कहते हैं ठीक है ताम्र छती कौपर लॉस को हम लोग क्या कहते हैं ताम्र छती या इसे हम कह सकते हैं परिवर्तित छती क्या कहते हैं परिवर्तित छती यानि की देखी यह आपका क्या है कि लोड जितना रहेगा ठीके की इसका अगर हम डाइग्राम बनते हैं यहाँ से जैसे कि आपका हुआ ना तो जैसे जैसे आपका ये लोड बढ़ेगा लोड ठीके जैसे लोड बहर रहा है आपका जो copper loss का मान है वो भी बढ़ते चला जाए कहने का मतलब है कि लोड जैसे जैसे आपका बढ़ेगा कॉपर लॉस का मान भी बढ़ते चला जाता है क्यूं बढ़ता है देखिए जो आपका कॉपर है तामबा है इसका जो टेमपरेचर कोफिशेंट होता है पोजेटीव होता है ठीके ये पोजीटीव यानि कि धानात्मक उसको बहते हैं ठीक है देखिए जो temperature coefficient होता है ये आपका सायद DC theory में पढ़ना है ठीक है तीन परकार का होता है एक होता है negative बता देते हैं दूसरा आपका हो जाता है positive और एक हो जाता है आपका zero ठीक है तीनों को ध्यान से देखिएगा ठीक है तीनों को क्या करिएगा ध्यान से देखिएगा तभी आपको समझ में आएगा कि जो copper है वो कैसे उसका मतलब की copper loss का मान लोड के अंसार बढ़ते चला जाता है ठीक है तो देखे चुट निगेटिव temperature coefficient है तो जिस भी पदार्थ का negative temperature coefficient होगा उसको क्या है कि जीतना हम गरम करेंगे negative temperature coefficient वाले को हम जितना गरम करेंगे उसका जो प्रतिरोध है resistance है वो क्या करेंगा होगा कौम होते चला जाएगा ठीक है कि जैसे जैसे हम उसको गरम करते हैं वैसे वैसे उसका जो temperature ये resistance है प्रतिरोध है वो क्या होता है कौम होते चला जाता है जैसे में देखिए सबसे पहले आपका उदाहरन हो जाता है कार्बन कार्बन जिसका हम लोग क्या करते हैं ब्रस कार्बन ब्रस जिसको हम बनाते हैं ना कार्बन ब्रस कार्बन ब्रस बनाते हैं ठीक है अच्छा देखिए ध्यान दिजदेने वाली बात है कि जो कार्बन ब्रस है क्या करता है कि कम्यूटेटर पर या सिलिप्रिंग के उपर क्या करता है घर्षन करता है तो घर्षन करेगा तो अगर इसका गरम होने पर रेजिस्टेंस बरहने वाला रहता पोजेटिव वाला रहता पोजेटिव टेप्रेचर कोफिसेंट वाला रहता क्या होता कि यहां से यह जब जितना ज्यादा गरम होगा अगर अधिक गरम होता तो बोल्टीज को अपनी और क्या के जरता जाता तो यह बोल्टेज को ड्रॉप कर लेता आप नहीं अंदर रख लेता आपको output में क्या मिलता है 0 volt मिलता यानि कि बोल्टीज के माण बढ़ते घरते घरते क्या होता है एक समय ऐसा आता कि वोल्टिज का मान जीरो हो जाता ठीक है तो क्या होता है कि कार्बन जो होता है उसका टेंपरेचर कोफिसियेंट निगेटीव होता है निगेटीव कहने का मतलब है कि जितना ही गरम होगा उतना ही इसका रेजिस्टेंस क्या होगा क कम होते चला जाता है ठीक है कम होते चला जाता है तो जतने कम होगा तो क्या होगा कि कौम होते चला जा रहा है तो गरम होवे करेगा जब सिलिप्रिंग पर क्या होगा यह घर्षन करेगा यह सिलिप्रिंग है इस पर घर्षन करेगा जेतने घर्षन करेगा इसका रेजिस्टे मिल जाता है ठीक है समझ गया होंगे निगेटिव टेंपरेचर कोफिसेंट किसका रहता है कार्बन का रहता है और दूसरा जो हम लोग इलेक्ट्रोलाइट पड़ियोग करते हैं क्या पड़ियोग करते हैं इलेक्ट्रोलाइट जिसे हम लोग कि आपते हैं जो बैटरी में हमने पड़्यों करते हैं ठीके इलेक्ट्रोलाइट उसको बोला जाता है ठीके समझ गया होंगे negative temperature coefficient, ठिक है, उसके बाद हमारा आ जाता है positive, positive में वाला देखिए, उल्टा हो जाता है, जब हम positive में जाएगे, तो positive में क्या हो जाता है? positive वाले में जेतने उसको गरम करिएगा जैसे जैसे वो गरम होगा, उसका resistance क्या है? बढ़ते चला जाएगा, क्या होगा बढ़ते चला जाएगा ठीक है बढ़ते चला जाएगा तो जितना भी आपका धातु है सोना चांदी तामबा अलुमुनियम लोहा ये सब ही क्या है पोजेटिव टेंपरेचर वाला है यानि कि जैसे जैसे उसको गरम करेंगे जेतने गरम होगा उतने ज्यादा उस जोड होगा जैसे इतार है अब इस पर क्या होगा कि पांच एंपियर के करेंट जाएगा ठीक है तो देखिए जो आपका टेंपरेचर होता है उसका फार्मुला होता है आई स्क्वाइर इंटु आर ठीक है जब आप पढ़िएगा ठीक है यही होता है अगर सुरू से नहीं पढ़िए तो थोड़े दिकत हो जाता है ठीक है यह समझे आई स्क्वाइर इंटु आर जो है ना आपका पावर का सुत्र हो जाता है तो गरम जो होगा ना वो भी आपका इसी पर निर्वा करता है कि कि कितना गरम होता है ठीक है तो जो करेंट आपका प्रवाहित होता है व उतने उसका का रेजिस्टेंस बढ़ते चला जाता है ठीक है तो अनुं मतलब आई ज्क्वार रिंटू आर से आप क्या कर सकते है ठीक है कि वो क्या होता है copper loss का मान निकाल सकते हैं कि जेतने current बढ़ेगा उतने resistance बढ़ेगा जेतने current resistance बढ़ते जाएगा copper loss का मान भी बढ़ते चला जाता है ठीक है इसी लिए देखिए जो भी आपका machine होता है वो चाहे अल्टरनेटर रहे चाहे transformer रहे या motor रहे motor में देखिए क्या लगा दिया जाता है cooling fine लगा जाते काहला ठंधा रखने के लिए क्यों ठंधा रखेंगे भाई हम काहला extra पंखा लगा देंगे कि तुम ठंधा भी हो जा वह तो बिजली खर्च जादा होता जागा तक cooling fine हम काहला लगाएंगे cooling fine अपना फाइदा के लिए लगाते है cooling fine इसलिए लगाते हैं कि जो आपका यह आर्मेचर पर जो winding किया गया है या मालेजी के stator पर या rotor पर जो winding किया गया है इतारवा हमारा क्या हो कि ठंधा होते रहे जतने यह ठंधा होगा उतना ही इसका क्या होगा कि जतने ठंधा होगा उतने resistance कौम रहेगा तो copper loss का मान हमारा कौम रहेगा जतने copper loss का मान कौम रहेगा उतना ही हम हमार क्या है दक्षता जो efficiency होता है मसीन का वो बढ़ते जाएगा दक्षता का मतलब का हुआ कि आउट जो हम input दे रहे हैं और जो output ले रहे हैं दोनों का अनुपाद क्या हो जाता है दक्षता हो जाता है इसके बाद हमें दक्षता ही परना है ठीक है तो input output का जो output जो मिला और input हम ज output लोस का मान कम होगा ठीक है तो फिर हमारा क्या होगा कि यह धाक्षता जो होता इसकेंसी जो होता है वह बढ़ते चला जाता है ठीक है तो काहने का मतलब है समझ गया होंगे कि पोजेटिव टेंपरेचर कोफिसिंट का मतलब क्या हुआ कि जेतने गरम करेंगे उतने उसका रेजिस्टेंस का मान बरते जाएगा ठीक है निगेटिव में क्या था उल्टा था कि गरम करेंगे तो रेजिस्टेंस कम हो जाएगा पोजेटिव में है कि जेतने गरम करेंगे उ दोहा हो गया यानि कि काने का मलद जितना भी आपका धातु है ना सब पोजेटिव में आ जाता है ठीक है लगभग में ठीक है उसके बाद आपका लास्ट है जीरो देखिए जीरो जो होता है जीरो कोफिसेंट का मतलब हुआ कि इसका जो है गरम करिए चाहे ठांडा करिए यानि कि ये कॉंस्टेंट इसको बोला जाता है कॉंस्टेंट कॉंस्टेंट ये टेंप्रेचर कोफिसेंट ताप गुनांक टेंप्रेचर कोफिसेंट को हिंदी में बोला जाता है ताप गुनांक ठीक है कि जीरो टेंप्रेचर कोफिसेंट वाला यानि कि सुन ताप गुना यह उतना ही रहेगा ठीक है कि जितना है उतना ही रहेगा ठीक है तो जैसे में आपका हो जाता है जो हम मिक्स ये क्या बोलते हैं उसको यूरेका जो होता है मिस्र धातू जो हो जाता है ठीक है मिस्र धातू जैसे यूरेका हो जाता है ठीक है यूरेका ये यूरेका क्या होता है कि इसका प्रयोग हम लोग रजिस्टर यानि कि जो प्रतिरोधक बनाते हैं ये रजिस्टर टी ओ आर हो जाता है रेजिस्टर प्रति रोधक कवते हैं ठीकें क्या कहते हैं प्रति रोधक जो लोग लाल पीला वाला color वाला जो रेजिस्टर नहीं बनाते हैं सोगं कीलो ओम काहने का मतलब है कि अगर इसका गरम होने पर इसका सौट हो जाएगा, सारा चीजे जल जाएगा, ठीके, तो ये जो होता है, जिसका रजिस्टर हम बनायते हैं, ये यूरेका का रजिस्टर बनाया जाता है, ठीके, ये मिस्र धातु जो भी होता है, जो दो-तिन गो धातु से मिल कर बनाया जाता है, यूरेनियाम, क्रोमियाम, य इसी थियोरी में यह से परना है ठीक है तो वह जो होता है जीरो टेंपरेचर को अफिसेंट होता है कि मतलग गरम करिए चाहे ठांडा करिए इसका जो आपका क्या है यह रेजिस्टेंस का मान है वो न बढ़ेगा घाटेगा ठीक है तो समाज गया होंगे कि अल्टरनेटर में कितने परकार का लॉस होता है सबसे पहला हम लोग पर लिये थे आईरन लॉस ठीक है जिसमें आपका क्या रहता है हिस्टेंस लॉस और डाबलू एच अपलास यह यह सोडी यह हिस्टेंस लॉस और पलास एडी करेंट लॉस क्या हो गया आईरन लॉस हो गया है ठीक है आईरन लॉस परावर क्या हो जाता है हिस्टेंस लॉस पलास एडी करेंट लॉस ठीक है समझ गये उसके बाद हमारा आजाता है कॉपर लॉस तो देखिए copper loss जो होता है आपका stator ये stator बोल रहा है stator ये पर जो winding किया गया है ठीक है stator field stator छड़िये इसको copper loss जो होता है आपका जो field winding किया गया है और जो armature winding है ठीक है field winding अपना loss armature winding ठीक है ये दोनों में जो आपका मतलब की ये loss होगा दोनों में मिला के चुकि दोनों में winding किया गया है तो वो copper loss का मान हो जाता है ठीक है फिल्ड वाइंडिंग में जो और आरमेचर में जो दोनों में उत्पन हुआ वो क्या कॉपरलस हो जाता है ये जो इसका फर्मुला होता है i square into r होता है ये याद रखिएगा i square into r ठीक है ये आपका power का सुत्र है समझे कि ये power हम निकाल सकते हैं इससे ठीक है i square into r से ठीक है ये dc theory में ये भी है ठीक है ये अभी पढ़ लिया जाए syllabus खतम हजाएगा उसके बाद समय अगर मिलेगा तो फिर हम ये सब भी ac theory dc theory जो भी हमारा फर्स्ट एर का से लेवर चुट रहा है सभी हम detail में आप कोशिश करेंगे कि बता दे ठीक है तो उसके बाद हमारा देखिए क्या कौन सा loss था mechanical loss ठीक है कहां उत्पन होता है air loss देखिए यांत्रिक छती जो है अपका तीन जगा उत्पन हो जाता है ठीक है एक हो जाता है वायू घर्षन क्या हो गया वायू घर्षन ठीक है प्लस में क्या हो जाएगा अपका bearing घर्षन आर आई एन जी पी ए आर आई एन जी आई एन जी bearing हो जाता है अब पलस कम्यूटेटर पर घर्षन यानि कि कम्यूटेटर नहीं ब्रस का घर्षन लिख सकते हैं ठीक है कार्बन ब्रस का जो आपका यांत्रिक लॉस है कहां कहां उत्पन होता है तो वायू घर्षन वायू घर्षन हम बताए है कि क्या है कि जो इस टेटर है और रोटर है दोनों के बीच में कुछ गैपिंग रहता है उस गैपिंग में आपका रोटर घूमता है और रोटर घूमता है तो इन दोन क्या है हावा अफ़ा उत्पन करता है कि यह जो सिलिपरिंग या ओस पर आपका, ब्रस क्या करता है? घर्शन करता है ठीके, तो वो तीनों मिलके क्या करता है? यांत्रिक छति, यानि कि यांत्रिक यहמ webinar करता है ठीके, अब देखिए, ये का आपका हो جाता है स्ट्रे लॉस. stray loss हो जाता है ठीक है stray loss जो होता है यह याद कर लिजेगा कि iron loss और plus mechanical loss C-H-A-N-I-C-A-L mechanical loss ठीक है iron loss और mechanical loss का योगफल जो होता है न stray loss का लाता है ठीक है stray loss का लाता है ठीक है आइरन लॉस और मेकेनिकल लॉस को जब हम जोड देंगे तो वो क्या होगा एस्ट्रे लॉस हो जाएगा ठीक है तो आज के लिए इतना है वीडियो बहुत बड़ा हो गया ठीक है फिर अगले वीडियो में हम लोग क्या पढ़ेंगे इफिसियेंसी पढ़ेंगे दक्षता उननीश या वीडियो उननीश ताइक सुध लगबग समाजीए कि आपका शूरू हो जायेगा ठीक है सो मुआर से कितने बजे शात बजे ठीक है सो मुआर से सात बजे शुबह और यदि हमें टाइम मिलता है सुबह तो फिर हम साम में भी करेंगे ठीक है ज्याधा से जादा objective question हो वो बनवाद दिया जाए ठीक है जहां से भी हमको जितना भी objective question मिलता है ठीक है चुकि जहां से मिले book से मिले या कहीं से कहीं से या हमारे पास जो है वो सब हम कोशिश करेंगे कि जितना ज्यादा से ज्यादा हो आपको practice करा दिया जाए ठीक है थैंक्यू दोस्तों वीडियो को पूरा देखिएगा और चैनल को लाइप एंड सब्सक्राइब करिएगा ठीक है